दोस्तों फाइनली bgauss की Electric Scooter लॉन्च हो चुकी है। काफ़ी समय से आप लोग वेट कर रहे थे कि भैया bgauss की भी कुछ अपडेट दीजिए, आ चुकी है तो अपडेट ले लो।
I got broads in Atlanta.
वैसे तो दो वेरिएंट में लॉन्च किया है, D15 Pro and D15i। दोनों के price थोड़ा एग्रेसिव है, लाइक एक लाख चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये प्रो का है क्योंकि प्रो है, और जो 15i है उसका price है लगभग एक लाख रुपए। दोनों में सिमिलैरिटीज़ बहुत ज़्यादा है, लेकिन कुछ चीज़ें डिफर है जिसके बारे में आगे हम बात करेंगे। थोड़ा ओवरव्यू दे देता हूँ इस गाड़ी के बारे में। दिखने में बहुत अच्छी है, व्हील्स बड़े देखने को मिलते हैं, फ्लोर बोर्ड भी फ्लैटर है, काफ़ी अच्छी जगह मिल जाती है। अंडर सीट इसकी बैटरी है जो कि आप रिमूव कर सकते हैं। फ्रंट में जो हेडलाइट है वो राउंडिश है, रियर का भी एंड काफ़ी अच्छा है, ऑल एलईडी सेटअप है, इंस्ट्रूमेंटेशन डिजिटल देखने को मिलता है। एंड यहाँ पे जो बीएमएस है यानी बैटरी मैनेजमेंट सिस्टम है, वो जैसे हम दूसरी गाड़ियों में देखते हैं वैसा ही कुछ देखने को मिलता है। यानी कि जो इंस्ट्रूमेंटेशन है उसमें जो बैटरी है उसमें बार से ना कि परसेंटेज, और हमें परसेंटेज होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि परसेंटेज से समझ में आता है कि गाड़ी में कितना परसेंट बैटरी बचा है। बार्स में ऐसा है कि सडन एक्सेलरेशन दो तो बैटरी ड्रॉप दिखती है, और जैसे एक्सेलरेशन कम कर दो तो एक बैटरी का बार बढ़ जाता है, तो थोड़ा सा दिक्कत वाला कहानी है। बट लोग बोल रहे हैं कि गाड़ी अच्छी निकलने वाली है क्योंकि bgauss जो गाड़ियाँ ऑलरेडी सेल कर रहा है इंडियन मार्केट में, उसमें बॉश के मोटर यूज़ होते हैं, बैटरी क्वालिटी अच्छी है, अभी तक तो कोई इशू सुनने को नहीं मिला है। इस गाड़ी की बात करें तो यहाँ पे कंपनी बोल रही है 115 किलोमीटर का रेंज देगी विद अ सिंगल चार्ज, जो कि अगेन एडिक्वेट है, बट एक्चुअल में 85 टू 90 के बीच में मीटर में शो करता है। अब बात ये है यहाँ पे बैटरी पैक क्या है, कितने वोल्ट की है। तो यहाँ पे दो बैटरी पैक का सिस्टम है, 65.6 वोल्ट का बैटरी पैक भी मिलेगा, 48 वोल्ट वाला भी आपको बैटरी पैक मिल जाएगा। डिपेंड करता है कि आप कौन सी बैटरी आप चूज करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। यहाँ पे लिथियम आयन बैटरी दी गई है, प्लस जो बैटरी चार्जिंग टाइम है 0 टू 80% इन 4 आवर्स और 0 टू 100 फाइव एंड हाफ आवर में फुल चार्ज हो जाती है। यहाँ पे अगर बैटरी की बात करूँ तो यहाँ पे लिथियम आयन बैटरी है, 3.2 किलोवाट आवर की लिथियम आयन बैटरी देखने को मिलती है। एंड यहाँ पे जो बैटरीज है, जो छोटे सेल्स यूज हुए, लगभग 21,700 लिथियम सेल्स यूज हुए to developed this battery, lithium ion battery. आप लोग पता ही है लिथियम आयन बैटरी में छोटे छोटे बैटरियों को मिला के एक बड़ी बैटरी बनती है, तो ये वैसी बैटरी है। यहाँ पे एल्यूमिनियम शील्ड दी गई है बैटरी के चारों तरफ, जिससे यहाँ पे जो हीट है उसको अच्छे से मैनेज कर सके।
यहाँ पे अगर मोटर की बात करूँ तो यहाँ पे BLDC motor है, कोई भी मिड सेट मोटर नहीं है एंड हब मोटर जिसको हम बोलते हैं वही चीज़ है। 1500 वॉट आपको नॉमिनल देखने को मिलता है एंड 3500 वॉट आपको पीक पावर देखने को मिलता है। 110 न्यूटन मीटर का टॉर्क देखने को मिलता है इस व्हीकल में। वही अगर मैं मोड्स की बात करूँ तो टोटल तीन मोड्स है। तीन मोड्स मतलब उसमें से दो मोड राइडेबल है और एक रिवर्स मोड है। जो राइडेबल है वो that is eco and sport. Sport mode में आपको 60 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड देखने को मिलती है एंड उसमें रेंज घट जाता है। एंड जो इको मोड है उसमें आपको 115 क्लेम रेंज है बट 85 टू 90 मिलता है आपको with single charge. Highlighting part है इसका सबसे मेन चीज़ वो है व्हील्स। 16 इंच के व्हील्स देखने को मिलते हैं, लेकिन यहाँ पे कोई भी डिस्क ब्रेक नहीं है, ओनली ड्रम ब्रेक का सेटअप है। इतना price है बट ड्रम ब्रेक मज़ा नहीं आया लोगों को। हाँ, लेकिन सुनने में आया कि इसमें मेटल बॉडी है। अगर मेटल बॉडी है तो अगेन थोड़ा प्रीमियमनेस तो आएगा और सॉलिड बिल्ड आपको देखने को मिलेगी अगर मेटल बिल्ड है तो। फ्रंट में टेलीस्कोपिक फोक, पीछे मिलता है डुअल सस्पेंस सेटअप, 175 mm का ग्राउंड क्लियरेंस जो कि अगेन मैसिव है इंडियन रोड कंडीशन के हिसाब से। प्लस यहाँ पे आपको एक fast charger as a option भी दिया गया, 1.5 किलोवाट का एसी फास्ट चार्जर भी है जिसमें डेढ़ घंटे में फुल चार्ज हो जाएगी, लेकिन उसके लिए एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा आपको। साथ ही साथ गाड़ी में आपको बहुत सारे features और मिलते हैं, प्लस 30 features ऐसे भी है जिसमें बैटरी को सेफ रखा जाए, वो चीज़ें भी दी गई है। यहाँ पे अगर आपकी गाड़ी गिर जाती है तो इसका थ्रॉटल ऑटोमेटिकली कट डाउन हो जाता है, यानी कि जो इश्यूज होते हैं ना गिरने के बाद भी टायर चलते रहना, कुछ भी हो सकता है और एक्सीडेंट हो सकता है, तो उसको प्रिकॉशन के लिए ये चीज़ दिया गया है। साथ ही साथ यहाँ पे ऐप भी दिया गया है, ऐप कनेक्ट के थ्रू आप सारे features एंजॉय कर सकते हैं, एंटी थेफ्ट, जियो फेंसिंग और बाकी सारी चीज़ें, बैटरी हेल्थ कैसी है, गाड़ी में कब आपको रीसेट करना है, सब कुछ उसमें दिया गया है। यहाँ पे आपको वी आर एल ए वाला जो बैटरी है वो वाला भी एक सिस्टम देखने को मिलता है, अगर वो वाला वेरिएंट भी लेना है तो वो ले सकते हैं, बट लीड एसिड है, डिपेंड करता है कि आपकी रिक्वायरमेंट कैसी है। अगर लिथियम आयन बैटरी मिल रही है तो बेटर आप उसके साथ ही चाहिए। और जो डी फिफ्टीन आई है उसमें बेसिकली स्मार्टफोन सपोर्ट नहीं करता, यानी कोई भी जियो फेंसिंग अलर्ट ऐसी सारी चीज़ें नहीं मिलती है। नॉर्मल अगर कोई थेफ्ट आपकी गाड़ी को इधर उधर करता है तो अलार्म बजेगा गाड़ी में, लेकिन आपको कोई नोटिफिकेशंस नहीं आएंगे, मतलब वो फैसिलिटीज़ नहीं है। तो वो चीज़ आपको इस वाले वेरिएंट में मिलता है डी फिफ्टीन प्रो में। और साथ ही साथ जो डी फिफ्टीन आई है उसमें अगर आपकी गाड़ी गिर भी जाती है तो उसमें भी आपको कोई यह वाला कट ऑफ सिस्टम नहीं मिलता कि इंजन या मोटर कट ऑफ, वो सिस्टम नहीं है, वो सिर्फ प्रो वाले वेरिएंट में। तो फिलहाल देखा जाए तो यही कुछ डिफरेंस है दोनों गाड़ियों में, लेकिन गाड़ी ठीक है मेरे हिसाब से। अगर आपको ऑप्शन मिले ओकिनावा की गाड़ी ट्राई आउट करने के लिए ओके नाइन्टी का, तो उसके बाद चेकआउट करके देखना, क्योंकि उसमें फैसिलिटीज़ थोड़ी ज़्यादा है in terms of disc brake, in terms of performance, in terms of mid side motor, in terms of belt drive. तो देखा जाए तो ओवरऑल वो भी अच्छी है। ये price थोड़ा सा ज़्यादा लगा, थोड़ा सा और कम होता तो सही होता, लेकिन लेट्स सी लोगों का ऑप्शन क्या है, लोगों का ओपिनियन क्या है, वो भी देखना बहुत ज़रूरी है। आपका क्या मानना है प्लीज़ comment करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर देना, नए हो तो सब्सक्राइब कर देना, अच्छे तो प्लीज़ शेयर कर देना। bgauss कंपनी को पसंद है तो भाई वो भी ज़रूर बता देना, और आपके पास गाड़ी है bgauss की कोई गाड़ी तो प्लीज़ वो भी comment करके बता देना भाई, थोड़ा जान तो ले कितने लोग के पास bgauss कंपनी की गाड़ी है। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।